आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर और आज हम बात करने वाले हैं कॉम्ब AIDS TEST के बारे में। और ये जो इम्यूनोडॉट टेस्ट किट है, HIV test परफॉर्म करने के लिए होता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। प्रैक्टिकल वीडियो है, आप कंप्लीट देखेंगे, पूरा प्रैक्टिकल आपको समझ में आ जाएगा। सबसे पहले हम लिटरेचर की बात कर लेते हैं, जो ज़रूरी ज़रूरी पॉइंट है उसको हम केवल कवर करते जाएंगे, प्रिंसिपल वगैरह सब आप पढ़ लेंगे। जो लिटरेचर मिलता है उसके साथ सबसे पहले तो सैंपल की हम बात कर लेंगे। सैंपल क्या क्या इस्तेमाल कर सकते हैं आप, होल ब्लड, सीरम और प्लाज्मा आप यूज में ला सकते हैं। इसके साथ साथ आपको किट में मिलता है वॉशिंग बफर, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, सिग्नल रिएजेंट मिलता है, सैंपल डाइल्यूएंट मिलता है, नेगेटिव कंट्रोल, पॉजिटिव कंट्रोल, और छः नंबर पे आपको मिलता है antigen and control reagent coated combs, ठीक है। तो इस तरीके से, और उसके बाद wash reservoir, microwell strip in frame, उसके बाद डिस्पोजेबल प्लास्टिक ड्रॉपर्स मिल जाते हैं, रबर टीट्स मिल जाते हैं, रेफरेंस कलर इंडेक्स मिल जाता है। ये सारी चीज़ें अभी हम देखेंगे प्रैक्टिकल, तो आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। और एसेसरीज आपको टाइमर चाहिए, डस्ट कवर चाहिए, और उसके बाद हाइपोक्लोराइड चाहिए, और मेजरिंग सिलेंडर चाहिए, डिस्पोजेबल ग्लव्स चाहिए, और माइक्रोपिपेट्स की ज़रूरत आपको होने वाली है। स्टोरेज जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, रिएजेंट स्टोरेज करना, और क्योंकि इसको टेम्परेचर मेंटेन करना बहुत ज़रूरी होता है, नहीं तो ये ओवर हीटेड हो जाता है, ख़राब हो जाता है। दो से आठ डिग्री पर आपको इसको किट को आपको रखना होता है। वार्निंग और प्रिकॉशंस, ये सारी चीज़ें आप पढ़ लें, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और ऐसे का प्रोसीजर भी आप पढ़ लेंगे। और इसके साथ साथ जो ज़रूरी चीज़ है जो आपको बनाना होगा वो होगा वॉशिंग सॉल्यूशन आपको बनाना होगा। तो वॉशिंग सॉल्यूशन जो डाइल्यूएंट डाइल्यूट करना रहता है, रिएजेंट वन का नंबर की जो बोतल आएगी, कंसनट्रेटेड वॉशिंग बफर आता है, उसमें वन इस टू फाइव के रेशो में आप बना सकते हैं। तो टू एम एल आपको कंसनट्रेटेड वॉशिंग बफर ऐड करना है एट एम एल डिस्टिल वाटर में। बहुत आसान है, आप बना सकते हैं। लेकिन यहाँ पर नोट दिया हुआ है कि ten M L working washing solution should not be used for washing more than two combs, ठीक है। इस बात को आपको ध्यान में रखना है। तो अभी हम सिंपल आपको केवल टेस्ट परफॉर्म करके दिखाएंगे, उसमें आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा किस तरीके से आपको टेस्ट परफॉर्म करना है। थोड़ा बहुत हम इंटरप्रिटेशन की बात कर लेते हैं, किस तरीके से आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर आपको डॉट देखने को मिलता है जो कि आप टेस्ट परफॉर्म करेंगे। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये, ठीक है। तो कंट्रोल का डॉट ऊपर आपको देखने को मिलता है, इस तरीके से छोटा डॉट मिलेगा, और टेस्ट का डॉट जो है नीचे आपको देखने को मिलता है। तो ये पॉजिटिव माना जाता है अगर दो डॉट आ गए। पॉजिटिव कंट्रोल का तो आना ही आना चाहिए, ठीक है। और कंट्रोल डॉट, केवल कंट्रोल डॉट सिंगल आया हुआ है और टेस्ट डॉट नहीं आ रहा है, शो नहीं हो रहा है, इसका मतलब वो नेगेटिव है। सिंपल है, आसान है, लेकिन हम टेस्ट परफॉर्म करेंगे तो और अच्छे से आपको समझ में इसमें आ जाएगा। उसके बाद दूसरे तरफ का पेज में क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है आपको देखने को मिल रहा है वो है आपका सेंसिटिविटी और स्पेसिफिसिटी, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। हम ऑलरेडी पहले लेक्चर ले चुके हैं सेंसिटिविटी स्पेसिफिसिटी क्या होता है। जब आप 42 टेस्ट परफॉर्म करेंगे तो इसमें पॉजिटिव जो टेस्ट परफॉर्म किया है आपने 42, तो 42 के 42 सारे के सारे पॉजिटिव आया है, नेगेटिव एक भी रिजल्ट नहीं आया, मतलब गलत रिजल्ट नहीं दिया है, ठीक है। नेगेटिव आपने टेस्ट परफॉर्म किए हैं दो हज़ार एक सौ तो इसमें पॉजिटिव एक भी नहीं आया, सारे के सारे नेगेटिव ही दिया है, मतलब 2138 के 38 नेगेटिव दिए हैं। इसका मतलब इसका 100% सेंसिटिविटी और स्पेसिफिसिटी भी 100% है। इस तरीके से इस जो टेस्ट किट का है स्पेसिफिसिटी और सेंसिटिविटी होता है, तो मतलब अच्छा रिलायबल है। आप इससे टेस्ट परफॉर्म करके देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। ये टेस्ट प्रोसीजर पूरा कंप्लीट दिया हुआ है, इस टेस्ट प्रोसीजर को पढ़ करके आप टेस्ट परफॉर्म कर सकते हैं। हम आपको प्रैक्टिकल video अभी दिखाने वाले हैं, ठीक है। बाकी सारी चीज़ें हम तो ऑलरेडी बात कर चुके हैं, तो चलिए हम टेस्ट परफॉर्म करके दिखाते हैं आपको किस तरीके से टेस्ट को परफॉर्म किया जाता है। ये हमारे पास कॉम्ब एड्स का किट है और इससे हम टेस्ट परफॉर्म करने वाले हैं। तो ये जो किट आपके पास अवेलेबल है, तो इसमें क्या-क्या आपको देखने को मिलेगा वो हम सारा चीज़ आपको दिखाने वाले हैं। उसके बाद टेस्ट परफॉर्म करेंगे, प्रैक्टिकल video है कंप्लीट, आप ज़रूर देखना, आसानी से आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो इसके अंदर और क्या-क्या चीज़ें आपको इन्फॉर्मेशन है, तो ये टेम्परेचर के लिए आपको यहाँ पर रीडिंग देखने को मिलता है। टेम्परेचर अगर ओके है तो इस तरीके से आपको डॉट देखने को मिलेगा। अगर आपने ओवर हीटेड कर दिया है, टेम्परेचर मेंटेन नहीं किया तो ब्लैक कलर का डॉट आपको देखने को मिलेगा। इसका मतलब ये ओवर हीटेड है और ये ख़राब होने, जो आपके इसमें रिएजेंट्स होते हैं, किट होता है, वो ख़राब होने की संभावना इसमें रहता है, इसलिए आपको उस टेम्परेचर मेंटेन करना है। ये इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें मेंशन है, ये सारा चीज़ हम डिस्कस कर चुके हैं, क्या-क्या आपको इसके अंदर मिलने वाले हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ हम आपको ऑलरेडी बता चुके हैं। अब जब इसको ओपन करेंगे तो सबसे बड़ी बॉटल जो आपको देखने को मिलता है, इसके ऊपर दो कप हैं। इसमें जब आप सिंगल एक टेस्ट परफॉर्म करेंगे तब उसमें वॉशिंग सॉल्यूशन आप बना सकते हैं। तो ये वॉशिंग बफर है जो कि एक नंबर का आपको देखने को मिलता है, और बाकी जो रिएजेंट की बॉटल है वो भी हम आपको दिखाएंगे ओपन करके अभी। तो ये फर्स्ट नंबर की बड़ी बॉटल है, लिटरेचर है, आप इसको पढ़ना है बहुत ध्यान से। लिटरेचर पढ़ने के बाद ही आपको टेस्ट परफॉर्म करने होते हैं। उसके बाद ये आपके पास ट्रे मिल जाता है और इसमें आप वॉशिंग सॉल्यूशन आप बना सकते हैं बहुत अच्छे से इस ट्रे में, और उसके बाद आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से ट्रे भी आपको इसके अंदर अवेलेबल हो जाता है और ये ड्रॉपर के लिए आपको मिल जाता है। और ये आपको antigen control reagent coated Coombs है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, और यही इसमें टेस्ट परफॉर्म करने के लिए इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसमें आपको रीडिंग देखना रहता है, ठीक है। जो डॉट आपको देखना है वो इसी में देखना है। अभी हम इसको भी ओपन करके दिखाएंगे आपको, समझ आ गया। तो इस तरीके से आप इसको पढ़कर देख सकते हैं ये क्या चीज़ है, और सब चीज़ में मेंशन है। और ये चार बॉटल और जो हैं आपके टोटल पांच रिएजेंट की बॉटल हैं, और ये आपका जो बॉटल थ्री नंबर का है वो सैंपल डाइलुएंट है, ठीक है। तो ये सैंपल डाइलुएंट थ्री नंबर का है, वाइट कलर का इसमें कैप लगा रहता है, और ये ब्लू कलर का कैप आपको देखने को मिल रहा है दो नंबर का, ये आपका सिग्नल रिएजेंट है, ठीक। और उसके बाद दो छोटी बॉटलें हैं, ये पॉजिटिव और नेगेटिव कंट्रोल का है। पॉजिटिव कंट्रोल रेड कलर का आपका पाँच नंबर है, रेड कलर का कैप इसमें लगा होता है, और उसके बाद ग्रीन कलर का कैप जो है वो आपका नेगेटिव कंट्रोल के लिए होता है, जो कि चार नंबर मेंशन किया हुआ है। नंबरिंग भी है और मेंशन भी किया हुआ है कि किस बॉटल में क्या-क्या चीज़ें हैं। ये आपके पास प्लास्टिक की जो है ट्यूब आपको देखने को मिलता है। तो ये ड्रॉपर है, ठीक है, तो इसके मदद से आप सैंपल ले सकते हैं। और ये आपके पास माइक्रोवेल स्टेप और विथ फ्रेम के साथ है और इसमें आप रख करके आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। रेफरेंस कलर इंडेक्स है, इसमें आप मैच करके टेस्ट जो है आपको मैच कर सकते हैं, जो डॉट आया है उसको इसकी सहायता से, ठीक है। तो बाकी ट्रे वगैरह मैंने सब बता दिया है। और इसमें आप जो कोटेड कूम्स है इसमें आप लगा करके आप देख सकते हैं, टेस्ट परफॉर्म कर सकते हैं अगर ज़्यादा आप यूज कर रहे हैं। हमने तीन और तीन छः टोटल लिए हुए हैं माइक्रोवेल, और क्योंकि हमने पॉजिटिव और नेगेटिव कंट्रोल लगाना है और एक टेस्ट परफॉर्म करना है, तो हमें केवल छः वाइल की ज़रूरत पड़ने वाली है। समझ आ रहा है अभी क्या क्या इस्तेमाल करेंगे, अभी हम डिटेल में दिखाते जाएंगे। तो तीन वाइल जो सामने के हैं सबसे पहले हम उसका इस्तेमाल करेंगे। थ्री नंबर का हमने बॉटल उठाया है सैंपल डाइलुएंट का, इसको हम ओपन करेंगे और दो दो ड्रॉप सामने के जो वेल हैं उसमें हम दो दो ड्रॉप ऐड कर देंगे सैंपल डाइलुएंट, ठीक है। कितने कितने, दो दो ड्रॉप हमने ऐड कर देना है। और हम ये मेंशन भी करेंगे कि पहला नंबर का जो ट्यूब है वो टेस्ट के लिए हम यूज करेंगे, दूसरे नंबर का आप यूज करेंगे नेगेटिव कंट्रोल के लिए। देखिए हमने लिख दिया टी पहले नंबर पे, सेकंड पे हमने नेगेटिव कंट्रोल और थर्ड पे पॉजिटिव कंट्रोल। ये हमारे पास सैंपल है। सबसे पहले हमने क्या लिया, दो दो ड्रॉप सैंपल डाइलुएंट लिया। अब हम पहले वाले ट्यूब में क्या डालेंगे, सैंपल डालेंगे ड्रॉपर की मदद से। दो ड्रॉप हम यहाँ पर फर्स्ट वाले जो वेल है उसमें हम दो ड्रॉप सीरम ऐड कर देंगे, ठीक है, क्योंकि हम सीरम से टेस्ट परफॉर्म कर रहे हैं। हमने दो ड्रॉप ऐड कर दिया है। अब हम क्या करेंगे, नेगेटिव कंट्रोल में नेगेटिव वाला जो ग्रीन कलर की कैप वाला बॉटल है ये हम लिया है और उसके बाद नेगेटिव कंट्रोल इसमें हम दो ड्रॉप ऐड कर देंगे। सिंपल है। तो नेगेटिव कंट्रोल में हम इस तरीके से दो ड्रॉप ऐड कर देंगे। सावधानी से टेस्ट परफॉर्म करना है, कंटामिनेशन नहीं करना है, आपको इस बात का ध्यान रखना है, ठीक है। और उसके बाद जो लास्ट वाला तीन नंबर का है वो पॉजिटिव कंट्रोल के लिए है, तो हमें ये पॉजिटिव कंट्रोल ऐड कर देंगे इसमें। सिंपल है, दो ड्रॉप ऐड करना है। तो इस तरीके से हमने दो ड्रॉप ये भी ऐड कर दिया है। अब क्या कर लेना है, ये जो हमारे पास antigen control reagent coated Coombs है इसको हमें ओपन करना है। मैं ऑलरेडी अभी ओपन करके रखा है। तो इसको आपको इस साइड से जो है आ, हाथ में लेकर के पकड़ना है और इस तरफ आपको बिल्कुल भी टच नहीं करना है सामने के साइड, ठीक है। और यहाँ पर लेबलिंग करने के लिए भी जगह दिया हुआ है, आप इसको लेबल कर दें। जब आप टेस्ट बहुत सारे परफॉर्म करेंगे तो सीरियल नंबर भी आप डाल सकते हैं, पेशेंट का नाम भी लिख सकते हैं। तो सीरियल नंबर डालना ज़्यादा उचित रहता है। तो ये टेस्ट के लिए है तो हमने टेस्ट लिख दिया है और इस तरीके से इसको यहाँ पर ऐड कर दिया है। तो इस तरीके से आप इसको मिक्स करके अच्छे से आप ऐड कर दें इस तरीके से, ठीक है, ताकि प्रॉपर तरीके से वो मिक्स हो जाए और इसको आप छोड़ सकते हैं। उसके बाद फिर दूसरा लेंगे, तो इसमें आप नेगेटिव कंट्रोल के लिए है तो आप इसको नेगेटिव कंट्रोल लिख दें या नेगेटिव केवल लिख दें, ताकि आपको पता रहे कि ये नेगेटिव कंट्रोल के लिए है और आपको मालूम भी चले, ठीक है। नहीं तो आप लेबल नहीं करेंगे तो कंफ्यूज हो जाएंगे बाद में, इधर उधर अगर हो जाता है तो। और एक टेस्ट परफॉर्म कर रहे हैं तो कोई दिक्कत तो होता नहीं है, और दस से ज़्यादा टेस्ट आप परफॉर्म कर रहे हैं एक साथ तो लेबलिंग करना बहुत ज़रूरी होता है। लेबलिंग तो करना ही चाहिए, ठीक है। एक मेडिकल लैब टेक्नोलॉजिस्ट की निशानी है वो लेबलिंग करके ही टेस्ट को परफॉर्म करे, ताकि कोई भी एरर, ह्यूमन एरर उससे ना हो। इस तरीके से मिक्स करके आप इसको रख देंगे और इसको दस मिनट के लिए इंक्यूबेशन पे रखना है। दस मिनट इंक्यूबेट करना है आपको, समझ में आ रहा है। इस तरीके से प्रॉपर तरीके से मिक्स करके आपको इसको कितने मिनट के लिए छोड़ देना है, दस मिनट के लिए। तब तक हमें क्या कर लेना है, वॉशिंग सॉल्यूशन बना लेना है। वॉशिंग बफर है, ये आपको देखने को मिल रहा है एक नंबर के बॉटल पे। तो और उसके बाद डिस्टिल वाटर, दो चीज़ें आपको चाहिए इसके लिए। तो डिस्टिल वाटर हमें आठ एम एल लेना है, ठीक है। एक हज़ार माइक्रोलीटर हमने ऐड किया हुआ। बाकी चीज़ें हम स्किप कर रहे हैं, केवल हम आपको जल्दबाज जल्दी से हम आपको बता करके निकल रहे हैं किस तरीके से इसको ऐड करना है। तो हम दो दो बार बता देंगे इसको। इस तरीके से आपको आठ बार लेना है, ठीक है। हम स्किप कर रहे हैं ताकि video लंबा ना हो। ये डिस्टिल वाटर हम ले रहे हैं, कितनी बार, आठ बार लेना है। तो एक एक एम एल का है तो आठ बार लेंगे तो आठ एम एल हो गए। और उसके बाद ये आपको कितनी बार लेना है, दो बार लेना है, मतलब टू एम एल लेना है। सिंपल है यार, ठीक है। तो ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं। तो एक हज़ार माइक्रोलीटर का ये पिपेट है और इसके बाद यहाँ पर आप दो एम एल इसमें वॉशिंग बफर ले लेना है। तो ये वॉशिंग सॉल्यूशन आपका तैयार हो जाता है इस तरीके से टेन एम एल का। एक टेस्ट हम परफॉर्म कर रहे हैं इसमें अभी, ठीक है। आपको टेस्ट परफॉर्म करके दिखाने वाला। अब जो सामने के तीन वायल हैं इसमें हमने ये बॉटल उठाया हुआ है, ये सिग्नल रिएजेंट है। क्या है ये? सिग्नल रिएजेंट। आपको इस तरीके से कलर भी आपको देखने को मिलेगा इसमें, ठीक है। तो ये आपका सिग्नल रिएजेंट है जिसको आपको चार ड्रॉप डालना है एक वेल में। तो तीन वेल हैं तो चार चार ड्रॉप सब में आपको ऐड कर देना है। ध्यान से देख रहे हैं आप, चार चार ड्रॉप हमने ऐड कर दिया हुआ है सिग्नल रिएजेंट को। सिंपल, बहुत आसान है। सामने का ट्यूब आपको समझ में आ गया वेल किस तरीके किस काम के लिए है। तो अभी इंक्यूबेशन का समय हमारा समाप्त हो जाता है, दस मिनट हमारे हो चुके हैं। अब आपको क्या करना है, इसको बारी बारी से हम इनको एक एक निकाल करके इसको वॉश कर देना। किस तरीके से वॉश करना प्रोसीजर आप देख लीजिए आसानी से। इस तरीके से आप टेन टाइम्स इसको वॉश करना है, सिंपल है। और आपके पास टिश्यू पेपर होना चाहिए, टिश्यू पेपर से आप इसको सॉक करेंगे जो एक्सेस अमाउंट में है। तो इस तरीके से सामने की तरफ आपको टच नहीं करना है, क्योंकि सामने ही आपको डॉट देखने को मिलेगा टेस्ट को जो भी आप परफॉर्म कर रहे हैं उसको, ठीक है। तो इस बात को आपको ध्यान में रखना है। तो इस तरीके से हम इनको वाइप कर दी और जो आपका सिग्नल रिएजेंट वाले हैं उसमें आपको इसको ऐड कर देना है, ठीक है। ट्रांसफ़र कर दिया हमने उसको। इस तरीके से वाश कीजिए एक एक करके, और एक साथ भी आप वाश कर सकते हैं। जब आपके पास ये जो कोटेड कूम्स हैं इनको आप कॉम्स हैं उसको आप फंसा सकते हैं और उसके बाद टेस्ट को परफॉर्म कर सकते हैं। तो अभी हम एक सिंगल यूज कर रहे हैं तो उसकी ज़रूरत है नहीं अपने को। इस तरीके से वाश करते करते आपको यहाँ पर ऐड कर दिया आपने, किसमें ट्रांसफ़र किया है, सिग्नल रिएजेंट वाले में, ठीक है। और उसके बाद सिग्नल रिएजेंट वाले में ट्रांसफ़र करने के बाद भी अच्छे से उसको मिक्स करके और फिर दस मिनट के लिए इंक्यूबेशन उसके बाद भी करना है। समझ आ रहा है? तो बहुत सिंपल प्रोसीजर है। इस तरीके से आपको स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते जाना है, जैसे जैसे हम प्रैक्टिकल आपको करके दिखाते जा रहे हैं। तो ये हो गया हमारा जो सिग्नल रिएजेंट है, इसमें हमने तीनों को जो है हमने क्या कर दिया है, ट्रांसफ़र कर दिया है। अब इसको मिक्स करके प्रॉपर तरीके से इसको दस मिनट के लिए इंक्यूबेट कर देना है। समझ आ गया? तो दस मिनट हमारा इंक्यूबेशन टाइम हो जाता है। उसके बाद फिर अगेन इसको वॉश करना है वॉशिंग सॉल्यूशन में। वॉश करने के बाद आपको जैसा वॉशिंग का प्रोसीजर है वैसे ही है, इस तरीके से एक्सेस जो भी है आप इसको वाइप कर दीजिए और ड्राई करने के लिए आपको इसको छोड़ देना है। प्रॉपर जब ड्राई हो जाएगा उसके बाद आपको डॉट देखने को मिलेगा। डॉट तो देखने को मिल ही रहा है अभी भी, आप अगर आप ध्यान से देखेंगे हो सकता है कैमरे में अच्छे से ये कैप्चर ना हो, लेकिन जब प्रैक्टिकली आप देखेंगे तो अच्छे से इसमें डॉट देखने को मिलता है। फिर भी हम कोशिश करेंगे अच्छे से आपको दिखाने की, ताकि अच्छे से आपको दिखाई दे डॉट किस तरीके से देखने को मिलता है। और सिंपल प्रोसीजर है, इस तरीके से आप फॉलो करेंगे आसानी से, और प्रोसीजर बहुत आसान है, आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। जब आप एक बार टेस्ट परफॉर्म करके देखेंगे तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। इस तरीके से हमने अभी इसको वाइप किया है और ड्राई करके आप देखेंगे इस तरीके से, ठीक है। रेफरेंस कलर इंडेक्स है, तो जितने भी कॉम्प्स हैं कोटेड कॉम्प्स, इसमें आपको डॉट देखो, ऊपर के जो डॉट हैं कंट्रोल वाले हैं और नीचे के डॉट हैं वो टेस्ट वाले हैं। तो देखो पॉजिटिव वाले में केवल नीचे डॉट आया हुआ है क्योंकि वो पॉजिटिव है, और ऊपर भी कंट्रोल में डॉट आया हुआ है, मतलब ये पॉजिटिव है, ठीक है। दो डॉट आए हैं, बाकी दोनों में आप देखेंगे टेस्ट में और नेगेटिव कंट्रोल में केवल ऊपर डॉट देखने को मिल रहा है, नीचे नहीं मिल रहा है, इसका मतलब नेगेटिव है। सिंपल है, दो डॉट आपको देखने को मिल रहा है, कंट्रोल तो आना ही आना चाहिए ऊपर वाला जो डॉट है, लेकिन नीचे का अगर डॉट आता है साथ पे तो वो पॉजिटिव माना जाता है। दो डॉट अगर आपको दिखना मिलता है, दो डॉट आपको पॉजिटिव कंट्रोल में दिख रहा है, ठीक है। Thank you.